नमस्कार, वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में बीटीसी डीएलएड शिक्षा दिग्दर्शन तृतीय सेमेस्टर से सामाजिक अध्ययन अध्याय पहले में है, भारत में मुगल साम्राज्य। मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। उत्तरवर्ती मुगल शासक तुर्क एवं सुन्नी मुसलमान थे। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना के साथ ही पद पातशाही की स्थापना की, जिसके तहत शासक को बादशाह कहा जाता था। भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखने वाला बाबर मध्य एशिया की छोटी सी रियासत फरगना के शासक का पुत्र एवं तैमूर का वंशज था। अपने पिता की मृत्यु के बाद बाबर फरगना का शासक उमर शेख मिर्जा बना। उस समय उसकी उम्र 11 वर्ष के लगभग थी। बाबर महत्वाकांक्षी शासक था। वह अपने पूर्वज तैमूर के राज्य समरकंद को जीतना चाहता था। इसी उद्देश्य से उसने काबुल पर अपना अधिकार जमाया तथा वहाँ से भारत की ओर आकर्षित हुआ। बाबर के भारत पर आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत पतन की ओर थी तथा इनमें से कोई राज्य ऐसा नहीं था जो देश की रक्षा के लिए इन सबको एक सूत्र में बांधकर नेतृत्व कर सकता हो। पूरे देश में स्वतंत्र राज्यों का उदय हो गया था, अतः राजनीतिक दशा ठीक नहीं थी। दिल्ली सल्तनत के पश्चात भारत में मुगल वंश का शासन आरंभ हुआ तथा भारत में मुगल राज की स्थापना बाबर ने 1526 ईस्वी में की थी। उसके उत्तराधिकारियों हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगज़ेब के समय में मुगल साम्राज्य की शक्ति और समृद्धि में उत्तरोत्तर विकास हुआ। समस्त भारत पर अपनी सत्ता स्थापित कर मुगलों ने एक सुदृढ़ प्रशासनिक व्यवस्था को स्थापित किया था। बाबर को कलम और तलवार दोनों का ही सिपाही कहा जाता है। सैनिक कार्यों के साथ साथ वह साहित्य के प्रति भी रुचि रखता था। उसे तुर्की एवं फारसी भाषा एवं साहित्य का अच्छा ज्ञान था। बाबर स्वयं भी उच्च कोटि का साहित्यकार था। उसने अपनी आत्मकथा लिखी थी, जिसके फारसी अनुवाद को बाबरनामा कहते हैं। बाबर को बगीचों का बहुत शौक था। उसने आगरा तथा लाहौर के आसपास बहुत सी बाग बगीचे भी लगवाए थे। बाबर ने कुछ युद्ध लड़े थे, जिसमें पानीपत का युद्ध हुआ था। तो पानीपत के युद्ध के बारे में जान लेते हैं, कब और किसके मध्य हुआ था। पानीपत के युद्ध के बारे में कुछ चर्चाएँ हैं। बाबर का 1526 ईस्वी में दिल्ली के पास पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी से सामना हुआ। बाबर के पास अच्छी बंदूकें और बारूदी तोपें थीं, जो भारत के शासकों के पास नहीं थी। बाबर के पास प्रशिक्षित सेना व कुशल घुड़सवार थे।
जिन्हें अनेक युद्धों का अनुभव था। उसने अपनी सेना का कुशलता से संचालित किया। इस युद्ध में इब्राहिम लोधी मारा गया और बाबर की विजय हुई तथा दिल्ली और आगरा तक का सारा प्रदेश उसके अधीन हो गया। आगे जान लेते हैं हुमायूं कौन था, हुमायूं और शेरशाह के मध्य हुए युद्धों का परिचय। हुमायूं बाबर की मृत्यु के बाद उसका बड़ा पुत्र हुमायूं 1530 ईस्वी में मुगल सिंहासन पर बैठा। सिंहासन पर बैठते ही हुमायूं को अफगान, गुजरात के शासक बहादुर शाह तथा शेर शाह से चुनौती मिली। उसके सगे संबंधी भी उसके लिए कठिनाइयाँ उत्पन्न कर रहे थे। उन्होंने उसके शत्रुओं का ही साथ दिया। शेरशाह सूरी शेरशाह सूरी बिहार के एक छोटी सी जागीर के अफगान सरदार का पुत्र था। शेरशाह के बचपन का नाम फरीद था। एक बार उसने अपने मालिक की जान शेर से बचाने के लिए शेर को मार डाला था। तभी से फरीद का नाम शेर खां पड़ गया। शासक बनने के बाद वह शेरशाह नाम से पुकारा गया। शेरशाह ने जौनपुर में अरबी, फारसी, इतिहास और साहित्य का ज्ञान प्राप्त किया। हुमायूं तथा शेरशाह के मध्य युद्ध चौसा का युद्ध हुआ था। हुमायूं शेरशाह के बढ़ते हुए प्रभाव से संशंकित था। अतः उसने शेरशाह को नियंत्रित करने का निश्चय किया। मुंगरे के पास गंगा को पार करके शेरशाह की ओर बढ़ा। पंद्रह ईस्वी में चौसा नामक स्थान पर दोनों में भीषण युद्ध हुआ। इस युद्ध में हुमायूं की पराजय हुई। उसने भागकर किसी तरह अपनी जान बचाई। अगला कन्नौज का युद्ध हुआ। शेरशाह अफगानों की खोई हुई सत्ता को पुनः स्थापित करना चाहता था। अतः 1540 ईस्वी में कन्नौज में हुमायूं और शेरशाह का युद्ध हुआ। इस युद्ध में भी हुमायूं की पराजय हुई और शेरशाह ने आगरा तथा दिल्ली पर अपना अधिकार कर शेरशाह सूरी के नाम से शासन किया। हुमायूं सिंध के रास्ते से होते हुए फारस चला गया। विपदा के दिनों में उसे अमरकोट के राजपूत राजा वीर साल ने संरक्षण दिया। अमरकोट में ही 1542 ईस्वी में अकबर का जन्म हुआ। अगला है, शेरशाह ने जनता की भलाई के लिए कौन कौन से कार्य किए थे? शेरशाह विद्वानों का संरक्षण देता था। शेरशाह विद्वानों को संरक्षण देता था। उसने अनेक मकतब और मदरसे बनवाए थे। जनता की भलाई के लिए उसने निम्न प्रकार की कार्य किए थे। पहला है सड़कों का निर्माण कराया जिससे व्यापार में उन्नति हुई। दूसरा है सड़कों के दोनों ओर वृक्ष लगवाए, कई मदरसे मकतब खुलवाए, यात्रियों के विश्राम के लिए सराय बनवाई और कुएँ खुदवाए। दिल्ली के निकट यमुना के किनारे शेरपुर नामक नगर बसाया।
दिल्ली के पुराने किले में शेर ए मंडल बनवाया, जिसमें हुमायूं की बाद में पुस्तकालय का रूप दे दिया। हुमायूं की वापसी कब हुई? शेरशाह द्वारा स्थापित साम्राज्य दिन प्रतिदिन कमज़ोर होता गया। हुमायूं ने इस कमज़ोर का लाभ उठाते हुए और दिल्ली की ओर गद्दी पुनः प्राप्त करने की कोशिश की। फारस के शासक की सहायता से कंधार को जीत लिया। 1555 ईस्वी में हुमायूं ने पंजाब को जीतकर दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया। 1556 ईस्वी में पुस्तकालय की सीढ़ियों से उतरते समय पैर फिसलने से हुमायूं की मृत्यु हो गई। अकबर कौन था? उसने भारत को जीतने के लिए कौन कौन सी नीति अपनाई थी? आप अकबर के बारे में जान लें। अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में अमरकोट के राजा बीरसाल के महल में हुआ था। सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर की उम्र केवल तेरह वर्ष थी। पिता की मृत्यु से अकबर बहुत दुखी हुआ। बैरम खान ने उसे धैर्य बधाया और कलनौर नामक स्थान पर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को उसका राज्याभिषेक कर दिया। हुमायूं की मृत्यु के बाद आदिल शाह सूरी के मंत्री हेमू ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया। उसने विक्रमादित्य की उपाधि प्राप्त की और दिल्ली के राजा सिंहासन पर बैठ गया। पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर अपने संरक्षक बैरम खां को साथ लेकर पानीपत के मैदान में पहुँच गया। दोनों की सेनाओं के बीच घमासान युद्ध हुआ। शत्रु सेना का एक तीर हेमू की आंख में लगा और हेमू पकड़ा गया और बैरम खां ने उसे मार दिया। इस प्रकार दिल्ली और आगरा पर अकबर का अधिकार हो गया। पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर ने स्वतंत्रता पूर्वक शासन करना प्रारंभ किया। उसने से, उसने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में युद्ध बंदियों को गुलाम बनाने की प्रथा तथा पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थयात्री कर समाप्त कर दिया। पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हिंदुओं से लिया जाने वाला जजिया कर समाप्त कर दिया। अकबर ने संपूर्ण भारत को जीतने के लिए दल बदल, भेद व मित्रता की नीति का सहारा लिया। मालवा, जौनपुर, चुनार, मेरठ, गोंडवाना, रणथंभौर, कालीकंजर, मारवाड़ा, गुजरात, बिहार, बंगाल, काबुल, कश्मीर, सिंध, उड़ीसा तथा दक्षिण भारत के भागों पर उसने विजय प्राप्त कर ली। पंद्रह सौ सड़सठ से अड़सठ में एक लंबे संघर्ष के बाद उसका चित्तौड़ पर अधिकार हो गया। जयमल और पत्ता के नेतृत्व में राजपूतों ने अकबर को कठिन चुनौती दी। इसमें गोंडवाना राज की रानी दुर्गावती तथा मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप प्रमुख थे।
आगे जहांगीर के कार्यों का परिचय दीजिए। जहांगीर ने गद्दी पर बैठते ही न्याय के प्रति दिलचस्पी दिखाई। लोकहित के अनेक कानून बनाए। आगरा किले में शाहबुर्ज का खंभे से एक घंटा लटकवाया। फरीदी फरियादी उसकी जंजीर खींचकर बादशाह तक अपनी फरियाद पहुंचा सकता था। जहांगीर उच्च कोटि का विद्वान था। उसे फारसी का इच्छा अच्छा ज्ञान था। उसने तुजुके जहांगीरी नामक आत्मकथा लिखी। उसे कला से भी अच्छा प्रेम था। उसे इमारतें बनवाने एवं उद्यान लगवाने का बहुत शौक था। वह साहित्यकारों और चित्रकारों का आश्रयदाता था। शाहजहां का परिचय लिखिए। जहांगीर की मृत्यु के बाद शाहजहां गद्दी पर बैठा। उसका सिंहासन 1628 ईस्वी में आगरा में हुआ। शासक बनते ही उसने खान जहां लोधी का विद्रोह, बुंदेलखंड तथा नूरपुर के जमींदापुर जगत सिंह के विद्रोह का दमन किया। उसने पुर्तगालियों से भी युद्ध कर उन्हें खदेड़ दिया। उसने साम्राज्य को सुदृढ़ बनाने के लिए उद्देश्य से दक्षिण भारत के अहमदनगर, गोलकुंडा, बीजापुर पर आक्रमण किए। मराठों के साथ मुगल सेना का संघर्ष हुआ। शाहजहां के चार पुत्र थे, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगज़ेब और मुराद। शाहजहां के जीवन काल से में ही सिंहासन के लिए संघर्ष प्रारंभ हो गया, जिसमें औरंगज़ेब को सफलता मिली। उसने शाहजहां को कैद में डलवा दिया। औरंगज़ेब कौन था? उसने सत्ता संभालते हुए क्या परिवर्तन किए, इसके बारे में कुछ चर्चाएँ हो। औरंगज़ेब मुगल सम्राट शाह शाहजहां का तीसरे नंबर का पुत्र था। उसका जन्म तीन नवंबर 1618 ईस्वी में उज्जैन के निकट हुआ था। औरंगज़ेब सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में गद्दी पर बैठा। औरंगज़ेब के सत्ता संभालते हुए निम्न परिवर्तन किए। औरंगज़ेब ने तड़क भड़क का परित्याग करके सादगी का जीवन अपनाया। मदिरा भाँग आदि के सार्वजनिक सेवन पर रोक लगा दी। जन आचरण पर नज़र रखने और अनैतिकता को रोकने हेतु मुहतसिब नियुक्त किए। जनता पर लगे लगभग अस्सी करों को हटा दिया। उसके द्वारा जारी सिक्कों से कलमा हटवा दिया। मुगल साम्राज्य का पतन कैसे हुआ? औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य का तेज़ी से पतन हुआ। मुगल दरबार सरदारों के बीच आपसी झगड़ों और षड्यंत्रों का अड्डा बन गया और शीघ्र ही महत्वाकांक्षी तथा प्रांतीय शासक स्वतंत्र रूप से कार्य करने लगे। साम्राज्य की कमजोरी उस समय विश्व के सबसे स्पष्ट हो गई जब सन सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने मुगल सम्राट को बंदी बना लिया था तथा दिल्ली को खुलेआम लूटा। शेरशाह द्वारा किए गए भूमि सुधार संबंधित कार्यों का उल्लेख कीजिए। शेरशाह के शासनकाल में कृषक राज्य का मुख्य आधार था। किसानों की भलाई व फसलों की रक्षा के प्रति वह स्वयं प्रयास करता था। शेरशाह ने पहले सारी कृषि भूमि की माप कराई और इस माप के आधार पर भूमि का वर्गीकरण कराया। पैदावार की किस्म के आधार पर किसानों से लगभग भू भू राजस्व निर्धारित दर पर वसूल किया जाता था। शेरशाह किसानों के पट्टे बांटता था, जिनमें भूमि की किस्म और अलग अलग फसलों के लिए लगान के दरें दी हुई होती थी। किसान से स्वीकारनामा लिखवाया जाता था, जिसमें राज्य की मालगुजारी की मांग के अनुसार राशि भुगतान करने का वादा किया जाता था। किसान लगान उपज के रूप में दे सकता था, नगद देने की भी उसे स्वतंत्रता थी। शेरशाह की सैन्य व्यवस्था पर भी टिप्पणी लिखिए। शेरशाह की सैन्य संगठित और शक्तिशाली थी। सैनिकों को राजकोष से वेतन दिया जाता था। उसकी सेना में घुड़सवार, पैदल सेना, हाथी और तोपखाना की टुकड़ी भी थी। सेना के घोड़ों को दागने एवं सैनिकों के हुलिया लिखे जाने की भी व्यवस्था की गई थी। शेरशाह सैनिकों की भर्ती भर्ती वस्त्रों, हथियार, वेतन, पदवृद्धि आदि की देखभाल स्वयं करता था। केंद्रीय सेना के अतिरिक्त अधीनस्थ राज्यों की भी सेनाएँ भी थी, जो आवश्यकता अनुसार सुल्तान की सेवा के लिए आ जाती थी। शेरशाह के केंद्रीय प्रशासन का उल्लेख कीजिए। शेरशाह का केंद्रीय शासन अत्यंत उच्च कोटि का था। वह एक निरंकुश और स्वेच्छाचारी शासन के रूप में शासन का केंद्र बिंदु था। शासन की समस्त शक्तियाँ सम्राट में ही निहित थी। वह अपने को ईश्वर के प्रतिनिधि मानता था। वह अपने राज्य में उच्च पदों पर पदाधिकारी को स्वयं नियुक्त करता था। वही प्रधान न्यायाधीश एवं प्रधान सेनापति था। उसकी आज्ञा ही कानून होती थी। यद्यपि वह एक निरंकुश शासक था, किंतु अत्याचारी सम्राट नहीं था। शेरशाह और हुमायूं के मध्य लड़े गए चौसे के युद्ध का वर्णन कीजिए। चौसा का युद्ध, यह युद्ध हुमायूं और शेर खां के बीच पंद्रह ईस्वी में बक्सर के समीप चौसा में हुआ था, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ। हुमायूं को गंगा नदी में कूद कर अपनी जान बचानी पड़ी थी।
निजाम खां नामक भिश्ती ने गंगा में डूबने से हुमायूं को बचाया था। शेरशाह ने इस युद्ध में विजयश्री प्राप्त करने के बाद शेरशाह की उपाधि धारण की। शेरशाह द्वारा किए गए सैनिक सुधारों का उल्लेख कीजिए। शेरशाह अलाउद्दीन के सैनिक संगठन से बहुत प्रभावित हुआ था और उसने उसके प्रधान सिद्धांतों को ग्रहण किया। वह सेना को वस्तुतः संगठित तथा सशक्त बनाना चाहता था। उसके समय में मनसबदारी की प्रणाली लागू नहीं थी। सेना देश के विभिन्न भागों में विभक्त रहती थी और छावनियों में रहती थी, जिसमें दिल्ली और रोहतास मुख्य थे। हर एक छावनी में रहने वाली सेना फौज कहलाती थी, जो एक फौजदारी के अधीन रहती थी। अफगानों में फिरकों का भेदभाव बड़ा प्रबल था, इसीलिए प्रसिद्ध फिरकों के सरदारों के पास अधिक सेना रहने दी जाती थी। स्वयं बादशाह के अधीन एक बहुत बड़ी सेना थी, जिसमें एक लाख पचास हजार अश्वारोही और पच्चीस हजार पैदल सुनिश्चित सेना थे, जो बंदूकों और बाणों से सुसज्जित रहते थे। अश्वारोही सेना बड़ी सुशिक्षित तथा सुसंगठित थी। आगे शेरशाह द्वारा की गई राजस्व व्यवस्था यानी भूमि व्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। शेरशाह द्वारा की गई भूमि व्यवस्था को प्रमुख विशेषताओं निम्नलिखित है। संपूर्ण भूमि की नाप। शेरशाह ने सर्वप्रथम राज्य की सीमा में उपलब्ध भूमि की नाप करा दी। नाप का आधार रस्सी थी। रस्सी के द्वारा नाप की जाने लगी। भूमि का वर्गीकरण। संपूर्ण भूमि की नपाई के पश्चात शेरशाह ने भूमि को मुख्य तीन किस्मों में विभाजित कराया। उत्तम, मध्य तथा निम्न किस्मों का निर्धारित लागन की दृष्टि से किया गया था। लगान का निर्धारण। भूमि की किस्में शासन नहीं थी। उत्तम किस्म की भूमि उपज की दृष्टि से सर्वाधिक उच्च कोटि की थी, जबकि मध्य किस्म की भूमि बहुत ही कम उपयोगी थी। अतः लगा लागन का निर्धारण करते समय मुख्यतः दो बातों का ध्यान रखा जाता था। पहला है भूमि की किस्म, दूसरा है लगान निर्धारण के समय नरमी। लगान की वसूली। लगान निर्धारण में जितनी नरमी दिखाई जाती थी, लगान की वसूली में उतनी ही अधिक कड़ाई भी की जाती थी। शेरशाह को अकबर का पथ प्रदर्शक क्यों कहा जाता था?
अकबर के अग्रगामी पथ प्रदर्शक के रूप में शेरशाह का स्थान। अधिकांश विद्वानों का मत है कि अकबर के गौरवशाला गौरवशाली शासनकाल का मार्ग सूर्यवंश के संस्थापक सुल्तान शेरशाह ने ही निर्धारण किया था। शेरशाह ने जिस प्रशासनिक संस्थाओं की स्थापना की, उन्हें ही आगे चलकर अकबर के पल्लवी एवं पुष्पित किया। इसीलिए शेरशाह को अकबर का अग्रगामी पथ प्रदर्शक कहा जाता है। डॉक्टर कानूनगो का मत है, शेरशाह अकबर के ही समान एक राष्ट्रीय शासक था, जिसने भारतीय राष्ट्रीयता के आधार पर साम्राज्य की स्थापना की। खानवा का युद्ध कब और किसके मध्य हुआ था? खानवा का युद्ध बाबर और राणा सांगा के मध्य 1527 ईस्वी में हुआ था। राणा सांगा का पूरा नाम संग्राम सिंह था। राणा सांगा का पूरा नाम संग्राम सिंह था। बाबर के फतेहपुर सीकरी आगरा से 30 मील की दूरी पर खानवा नामक स्थान पर राणा सांगा को युद्ध में हरा दिया। बाबर की आत्मकथा का नाम लिखिए। तो बाबर एक उच्च कोटि का साहित्यकार था। उसने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी नामक पुस्तक की तुर्की भाषा में लिखी थी, तुर्की भाषा में लिखी थी। शेरशाह ने दिल्ली पर कब और कब तक शासन किया? उसकी मृत्यु किस प्रकार हुई? शेरशाह ने 1540 ईस्वी से 1545 ईस्वी तक कुल पाँच वर्ष ही दिल्ली की गद्दी पर शासन किया, किंतु अपने शासनकाल में उसने ऐसा सुदृढ़ शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था की ढांचा तैयार किया जिससे बाद में मुगलों के शासन को सुचारू रूप से चलाने में लाभ मिला। 1545 ईस्वी में शेरशाह के कलिंजर के किले पर घेरा डाला था, तभी बारूद के एक डेढ़ में एक ढेर में आग लगने से उसकी मृत्यु हो गई। अकबर का राजपूत नीतियों पर परिचय दीजिए। अकबर का चतुर सम्राट था। अकबर एक चतुर सम्राट था। वह जानता था कि हिंदुओं के सहयोग के बिना ना तो साम्राज्य का विस्तार कर सकता है और न ही साम्राज्य पर अपना अधिकार बनाए रख सकता है। इसके लिए उसने अनेक हिंदुओं को मनसबदार बनाया। इनमें अधिकांश राजपूत राजा थे, जिनसे अकबर ने वैवाहिक संबंध तथा व्यक्तिगत संबंध स्थापित किए। राजपूतों के लिए उसने अपनी अलग से नीति निर्धारित की। उसने राजपूत राजाओं को दोस्ती कर श्रेष्ठ एवं स्वामी भक्त राजपूतों को अपनी सेवा में लिया, जिसमें मुगल साम्राज्य काफी दिन तक जीवित रहा। अकबर के भगवान दास, राजा मान सिंह, बीरबल एवं टोडरमल जैसे राजपूत राजाओं को उच्च मनसबदार प्रदान किए।
अकबर ने आमेर, बीकानेर, जैसलमेर की राजकन्याओं से विवाह किए। अकबर की धार्मिक नीति क्या थी? अकबर अकबर अन्य धर्मों के प्रति उदार था। उसने सार्वमान्य धर्म दीन ए इलाही की स्थापना की। उसने फतेहपुर सीकरी में एक इबादत खाना यानी प्रार्थना गृह बनवाया, जहां वह सभी धर्मों के लोगों के साथ धार्मिक चर्चा करता था। सन 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु हो गई। जहांगीर का परिचय दीजिए। जहांगीर अकबर का पुत्र था। जहांगीर का जन्म पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। उसका बचपन का नाम सलीम था। अकबर के नवरत्न अब्दुल रहीम खान खानवा से सलीम ने तुर्की तथा फारसी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया। अकबर की मृत्यु के बाद सलीम का राज्याभिषेक नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर के नाम से सन 1605 ईस्वी में आगरा में हुआ था। नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? उसका पुत्र पति कौन था? जहांगीर ने कई विवाह किए थे। शेर अफगान की विधवा नूरजहां से किया गया विवाह प्रमुख था। नूरजहां तेहरान निवासी ग्यास ग्यास बेग की पुत्री थी। ग्यास बेग की पुत्री थी। उसका बचपन का नाम मेहरुनिसा था। मेहरुनिसा था। उसका पहला विवाह शेर अफगान नामक एक ईरानी के साथ हुआ था। उसकी बुद्धि और सुंदरता के कारण जहांगीर द्वारा उसे नूरजहां की उपाधि दी। जहांगीर के शासनकाल में नूरजहां ने क्या सहयोग किया? जहांगीर के शासनकाल में नूरजहां की भूमिका महत्वपूर्ण थी। वह योग्य महिला थी। उसने राज्य के कार्यों में जहांगीर का पूरा सहयोग किया एवं बादशाह के व्यवसायों पर नियंत्रण किया। वह बड़ी बलवती और साहसी महिला थी। वह जहांगीर को युद्ध में भी सक्रिय सहयोग देती थी। वह सुनिश्चित सुसंस्कृति और कलाप्रिय महिला थी। जहांगीर द्वारा किए गए प्रमुख कार्यों का परिचय दीजिए। जहांगीर ने गद्दी पर बैठते ही न्याय के प्रति दिलचस्पी दिखाई। लोकहित के अनेक कानून बनवाए। आगरा किले में शाह बुर्ज पर खंभे से एक घंटा लटकवाया। फरियादी उसकी जंजीर खींचकर बादशाह तक अपनी फरियाद पहुंचा सकता था। जहांगीर उच्च कोटि का विद्वान था। उसे फारसी का अच्छा ज्ञान था। उसने तुज़ुक जहांगीरी नामक आत्मकथा लिखी। उसे कला से भी अच्छा प्रेम था। उसे इमारतें बनवाने एवं उद्यान लगवाने का बहुत शौक था। वह साहित्यकारों और चित्रकारों का आश्रयदाता था।
मयूर सिंहासन का निर्माण किसने किया और इसे कौन लूट कर ले गया? मयूर सिंहासन तख्ते ताउस शाहजहां ने बनवाया था। इसकी संरचना बहुमूल्य रत्नों एवं कोहिनूर हीरो से की गई थी। यह एक सुनहरे रंग का खाट के रूप का था। इसमें मीनाकारी किए गए बारह खंभे थे और प्रत्येक खंभे पर दो मयूर थे, जिसके बीच वृक्ष पर हीरा, पन्ना, मोती एवं लाल मणियों आदि से नक्काशी की गई थी, जिसे बाद में सन सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह लूटकर ईरान ले गया। औरंगज़ेब को शासन ग्रहण करते समय किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था? औरंगज़ेब को शासन ग्रहण करते ही उसने जटिल समस्याओं का सामना करना पड़ा। अधिकारियों की संख्या बढ़ाने से पर्याप्त जगीरें, जागीरें और वेतन की आवश्यकता थी। जागीरदार तबादले की आशंका से जागीरों के अंदर खेती बढ़ाने में रुचि नहीं रखते थे। इससे लगान कम मिलने लगा। औरंगज़ेब की स्थिति एक अनार सौ बीमार जैसी हो गई। औरंगज़ेब ने अपने राज्य की समस्याओं से निपटने के लिए आहोम यानी असम, बीजापुर तथा गोलकुंड राज्यों को अपने अधिकार में ले लिया, किंतु जितना लगान इन राज्यों से मिलता था उतना ही नए अमीरों पर खर्च करना पड़ता था। उसके विद्रोह को शांत करने के लिए धन, समय और ऊर्जा व्यय करनी पड़ती थी। मुगल साम्राज्य के पतन के कारणों की सूची इस प्रकार है। मुगल साम्राज्य के पतन के कारण नंबर एक पे है औरंगज़ेब की धार्मिक नीति, नंबर दो है औरंगज़ेब की दक्षिणी नीति, नंबर तीन है अयोग्य सम्राट, नंबर चार है उत्तराधिकारी के नियम का अभाव, नंबर पाँच है साम्राज्य की विशालता, नंबर छः है मराठों का उत्थान, नंबर सात है सैयद बंधुओं का उत्थान, नंबर आठ है आर्थिक दुर्बलता, नंबर नौ है निरंकुश शासन, नंबर दस है विदेशी आक्रमण, नंबर ग्यारह है अंग्रेज़ों का उत्कर्ष। शेरशाह का बचपन का नाम क्या था? शेरशाह का बचपन का नाम फरीद था। जौनपुर के शासक ने फरीद को शेर खां की उपाधि दी थी। शेरशाह ने किसको पराजित कर सूर्यवंश की स्थापना की? शेरशाह ने हुमायूं को पराजित कर सूर्यवंश की स्थापना की थी।
शेरशाह ने भूमि की पैमाइश क्यों कराई? शेरशाह ने भू राजस्व की दृष्टि से भूमि की पैमाइश कराई। शेरशाह द्वारा बनवाई गई किसी एक सड़क का नाम लिखिए। शेरशाह ने बंगाल से दिल्ली, लाहौर होकर पंजाब तक की सड़क बनवाई थी। इसे ग्रांड ट्रंक रोड कहते हैं। शेरशाह द्वारा किए गए दो हितकारी कार्यों का उल्लेख कीजिए। शेरशाह द्वारा किए गए दो हितकारी कार्य निम्नलिखित है। नंबर एक, डाक चौकियों की व्यवस्था कराई। नंबर दो है, शिक्षा के विकास के लिए कई मदरसे तथा मकतब बनवाए। शेरशाह ने किस वंश की नींव डाली? शेरशाह सूर वंश की नींव डाली थी। शेरशाह के पिता का नाम हसन था। शेरशाह को शेर खां उपाधि इसलिए दी गई क्योंकि बचपन में उसने शेर मारा था, जिसके कारण उसको शेर खां की उपाधि मिली। शेर शाह द्वारा लड़े गए दो युद्धों के नाम लिखिए। तो पहला तो चौसा का युद्ध था, दूसरा कन्नौज का युद्ध था। शेरशाह द्वारा बनवाई गई दो इमारतों के नाम रोहता, रोहतासगढ़ का किला और सहसराम का मकबरा, सहसाराम का मकबरा। शेरशाह की भूमि व्यवस्था की दो विशेषताएं लिखिए। संपूर्ण भूमि की नाप एवं लगान का निर्धारण। शेरशाह द्वारा किए गए दो लोक हितकारी कार्य लिखिए। सरायों का निर्माण एवं सड़कों का निर्माण। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।